नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश आज के मुख्य समाचार। मध्य प्रदेश में अगले एक साल में एक लाख भर्तियाँ की जाएँगी ताकि युवाओं को रोजगार के अवसर मिल सके। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने इसका ऐलान किया है, जबकि उन्होंने दो लाख स्वरोजगार उपलब्ध कराए जाने की भी बात कही है। सीएम शिवराज की इस घोषणा के बाद प्रदेश में जल्द ही युवाओं को रोजगार के अवसर मिलेंगे। कांवड़ यात्रियों की सुरक्षा को देखते हुए इंदौर जिला अंतर्गत खंडवा रोड पर ट्रक एवं भारी वाहनों के आवागमन को दिन में प्रतिबंधित किया गया है। इस संबंध में एडीएम पवन जैन ने आदेश जारी किए हैं। इसके तहत इंदौर से खंडवा की ओर जाने वाले एवं खंडवा से इंदौर की ओर आने वाले ट्रक एवं भारी वाहनों का सुबह आठ बजे से रात्रि नौ बजे तक प्रवेश प्रतिबंधित रहेगा। इंदौर में एक बार फिर बारिश का दौर शुरू हो गया है। शहर के कहीं-कहीं इलाकों में हल्की बूंदाबांदी तो कहीं-कहीं रुक-रुक कर तेज बारिश हो रही है। पिछले तीन दिनों से शहर में धूप निकलने के साथ ही बादल ही छाए हुए थे। इंदौर एयरपोर्ट एक अगस्त से 24 घंटे के लिए दोबारा शुरू हो जाएगा, जिससे रात में भी फ्लाइट्स की लैंडिंग और टेक ऑफ हो सकेगा। राष्ट्रपति और पीएम के विमानों के इंदौर एयरपोर्ट पर आने के लिए रनवे विस्तार का काम चल रहा था, जो तय समय से आठ दिन पहले ही पूरा हो चुका है। ओंकारेश्वर में हाई अलर्ट। ओंकारेश्वर बाँध के शनिवार से 10 गेट खोलकर करीब 1180 क्यूमेक पानी छोड़ा जा रहा है। इस दौरान ओंकारेश्वर और निचले हिस्सों में लगातार सतर्कता बरती जा रही है। दरअसल बाँध के ऊपरी क्षेत्र के होशंगाबाद, हरदा सहित अन्य जिलों में पिछले हफ्ते से हो रही बारिश के बाद ओंकारेश्वर बाँध लबालब हो गया है। मध्य प्रदेश में अगले छह दिन फिर से चुनावी हलचल रहेगी। पंचायत चुनाव खत्म होने के बाद अब उप सरपंच, जिला पंचायत और जनपद पंचायत के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष चुने जाएँगे। इंदौर के बॉम्बे अस्पताल के पास एक स्कूटी सवार महिला को ट्रक ने कुचल दिया, जिसके बाद महिला कई फीट दूर तक घिसटती चली गई। उसे तत्काल बॉम्बे अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। मृतक का नाम पलक है, जो एक निजी कंपनी एनआईसीटी में कंप्यूटर ऑपरेटर थी। हादसे के वक्त वो स्कूटी से ऑफिस जा रही थी। मध्य प्रदेश के सात कांवड़ियों को उत्तर प्रदेश के हाथरस में डंपर ने रौंद दिया। पाँच की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि एक ने अस्पताल में दम तोड़ा। ये सभी हरिद्वार से गंगाजल लेकर ग्वालियर लौट रहे थे। घटना शुक्रवार देर रात सवा दो बजे की बताई जा रही है। आगरा जोन के एडीजी राजीव कृष्ण ने बताया कि घटना के बाद ड्राइवर डंपर लेकर भाग निकला। कांवड़ियों के शव ग्वालियर लाए गए हैं। गाँव वालों और परिजन ने बड़ा गाँव खुरैरी में रोड पर सभी छह शव रखकर चक्का जाम किया।
पॉपुलर टीवी शो भाभी जी घर पर है के मलखान सिंह यानी दीपेश भान का मुंबई में निधन हो गया है। दीपेश शनिवार सुबह क्रिकेट खेलते हुए गिर पड़े थे। उनकी नाक से खून बह रहा था, उन्हें तुरंत अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टर ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। शुक्रवार देर रात उन्होंने अपने शो की शूटिंग भी की थी। दीपेश फिटनेस को लेकर काफ़ी एक्टिव थे और शनिवार सुबह वो जिम से आने के बाद क्रिकेट खेलने गए थे। कल दिन भर की प्रमुख खबरों के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुभ रात्रि।